Rajasthan के kota से खबर, रजवाड़ा क्रिकेट लीग सीजन-7 का शुभारंभ। एक जून से शुरू हो रही लीग में इस सीजन में शामिल हो रही छह टीमें। राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के क्रिकेटर्स और बॉलीवुड हस्तियों का लगेगा जमावड़ा। टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मापदंडों से खेले जाएंगे टूर्नामेंट के सभी 18 मैच। इस सीजन में kota के न्यायपुरा स्टेडियम में पहली बार होंगे फ्लड लाइट में मैच।
सातवें सीजन के साथ रजवाड़ा क्रिकेट लीग एक बार फिर से kota में चौकों छक्कों की धूम के साथ लौटने वाला है और एक जून इसकी तारीख तय हुई है। रजवाड़ा क्रिकेट लीग के चेयरमैन आमीन पठान ने आज ही इसका डिक्लेरेशन किया। आमीन भाई, कितनी टीमें इस बार आरसीएल में?
देखिए, इस बार छः टीमें इसके अंदर पार्टिसिपेट कर रही है और kota चंबल टाइगर है, जयपुर पिंक सिटी है, अजमेर है, जोधपुर है, जैसलमेर है, चित्तौड़ है, ये टीमें, उदयपुर भी है। तो आ, मैं समझता हूँ कि जितने भी सीजन आरसीएल के हुए हैं रजवाड़ा क्रिकेट लीग के, ये सबसे बेहतरीन होगा क्योंकि इस बार फ्लड लाइट के अंदर मैच होंगे। तो जो हमारे Rajasthan के खिलाड़ी है उनको एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिलेगा। पहले भी खिलाड़ी यहाँ पे खेले, खेलने के बाद उन्होंने परफॉर्म किया तो वो Rajasthan के लिए सिलेक्ट हुए, आईपीएल के लिए हुए, कंट्री के लिए हुए। तो आने वाले वक्त में इस इस बार का जो इसका ये जो सीजन सेवन है, सीजन सेवन के अंदर भी जो परफॉर्म करेंगे वो लड़के Rajasthan के लिए, आईपीएल के लिए।
लेकिन कौन से बड़े नाम क्रिकेटर्स के लिहाज से कह दें, आपने कहा कि बॉलीवुड कलाकार भी आने वाले हैं इस बार आरसीएल में।
देखिए, बॉलीवुड कलाकार इस बार जैकी श्रॉफ है, सोहेल खान है, जरीन खान है और और भी कई सारे नाम हैं। मैं समझता हूं कि जिनसे हमारी बात चल रही है वो लोग इसके अंदर आएंगे। सुनील शेट्टी हमेशा आते हैं, तो वो लोग इसके अंदर पार्टिसिपेट कर मतलब आएंगे, उत्साहवर्धन करेंगे और खिलाड़ियों की हौसला अफजाई करेंगे क्योंकि कई सारे यंगस्टर इसके अंदर खेलेंगे जो कोलविन खेले लेकिन अब परफॉर्म करके वो आने वाले वक्त में Rajasthan और आईपीएल के लिए सिलेक्ट होंगे। अंडर नाइनटीन में इंडिया के लिए खेलेंगे। जैसे पहले क्रिकेटर थे उन्होंने यहाँ पर।
जाहिर तौर पर एक बड़ा मंच है, लेकिन जो स्टेडियम को लेकर के जो व्यवस्थाएं हैं, आईपीएल कब से kota बाट जो रहा है कि आरसीएल के बाद आईपीएल के भी मैचेस मिलेंगे।
देखिए, 2016 में मैंने ये बात कही थी कि आने वाले वक्त में, तब रणजी ट्रॉफी के मैचेस होते थे, कि आने वाले वक्त में, आने वाले दो तीन चार साल में यहाँ पे स्टेडियम का काम हो जाएगा तो हम आईपीएल लेके आएंगे। लेकिन बहुत दुख की बात है कि kota के स्टेडियम में कोई काम नहीं हुआ है। सरकार ने kota के अंदर बहुत काम करवाया है लेकिन स्टेडियम में कोई, मैं बोलूँगा कि कोई सौ रुपये का काम भी नहीं करवाया है।
फिलहाल वो तैयारी कर रहे हैं kota में आरसीएल के आयोजन की, जो कि kota में एक जून से नयापुर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में शुरू होने वाला है। कैमरामैन आकाशदीप सिंह के साथ Bhanwar Charan, first India news, Kota.